गुजरात के बारे में कहा जाता है कि यहाँ के लोगों की धर्म में बड़ी आस्था है। गुजराती बड़े धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, खासकर जो Hindu हैं यहाँ के, वो ढेर सारे ऐसे धार्मिक अनुष्ठानों में, धार्मिक कथाओं में, धार्मिक पूजाओं में उनकी विशेष रुचि होती है। और शायद यही वजह होगी कि Rahul Gandhi इस वक्त सिर्फ Hindu धर्म की बात कर रहे हैं। वो खुद को जनेऊधारी ब्राह्मण बता रहे हैं, उनकी पार्टी बता रही है, जब सोमनाथ में उनके Hindu होने या न होने पर विवाद खड़ा हो गया। वो मंदिरों में जा रहे हैं, भजन कर रहे हैं, तिलक लगा रहे हैं। हालांकि इस सब में कोई बुराई नहीं है, लेकिन मुश्किल क्या है कि कांग्रेस पार्टी हमेशा से धर्म को एक आ, कहें कि जब जिस धर्म के लिहाज से उसका इस्तेमाल करने से, उसका प्रभाव दिखाने से, तो उसी धर्म के वो बनते हुए दिखते हैं। अभी बड़ा क्लासिक एग्जाम्पल है कि राजीव गांधी ने ही रामलला मंदिर का ताला खुलवाया था, लेकिन ये भी क्लासिक एग्जाम्पल है कि शाह बानो का फैसला भी पलट दिया गया। ये भी एक क्लासिक एग्जाम्पल है कि Rahul Gandhi कहते हैं, संभवतः 2007 मार्च में उन्होंने कहा था कि अगर गांधी परिवार का कोई होता तो बाबरी मस्जिद नहीं टूटती, और आज उनको लेकर कहा जा रहा है, उनके जो भी रणनीतिकार हैं वो कह रहे हैं कि वो जनेऊधारी हिन्दू हैं, ब्राह्मण हैं और मंदिर में घूम रहे हैं, जगह जगह जा रहे हैं। तो ये दरअसल कांग्रेस पार्टी का सत्ता हासिल करने का एक डेस्परेशन भी दिखाता है। Rahul Gandhi अध्यक्ष बनने जा रहे हैं, लेकिन सवाल यही है कि हर बार जब कांग्रेस पार्टी लंबे समय से ऐसी असफल कोशिश करती आ रही है कि धर्म का सत्ता प्राप्ति के लिए इस्तेमाल की कोशिश करती है, कभी हिंदुओं के एक तरह से उनकी भावनाओं को तुष्ट करने की कोशिश करती है, कभी वो मुसलमानों की भावनाओं को तुष्ट करने की कोशिश करती है। और भले ही भारतीय जनता पार्टी पर इस तरह के आरोप लगते हैं कि वो सत्ता के लिए धर्म का इस्तेमाल करती है, राम मंदिर आंदोलन उसमें सबसे आगे कहा जाता है, लेकिन कुल मिलाकर इसकी बड़ी कोशिश और बुनियादी कोशिश वो कांग्रेस करती दिखती है। ये अलग बात है कि उसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिल जाता है। अब सवाल ये है कि 9 और 14 की वोटिंग और 18 दिसंबर के परिणाम क्या फिर से वही कहानी लिखते दिख रहे हैं?